जब तक हम भारत के लोगों को सम्मानजनक दृष्टि से नहीं देखते हैं, तब तक मुझे लगता है कि हम भारत को और यहाँ के लोगों के मानस को समझने में असफल ही होंगे। मैं पिछले दिनों jabalpur के पास इंद्राणा गाँव में एक जीविका आश्रम है, वहाँ गया था। तो वहाँ भारत के लोग क्या हैं, भारत क्या है और यहाँ के लोगों का मानस क्या है, यहाँ के लोग सोचते कैसा हैं, उसके विषय में मुझे तीन चार घटनाएँ देखने को मिली जो मुझे लगा कि आपके साथ साझा कर देना बहुत ज़रूरी है। आश्रम के पास पहाड़ी पे एक मंदिर था, तो हमें लगा कि मंदिर में दर्शन के लिए हम लोगों को जाना चाहिए। और जब हम पहाड़ी पे चढ़ने लगे तो आसपास गाँव के लोगों के घर थे जहाँ पे फूलों के पौधे लगे थे और वहाँ बच्चे खेल रहे थे। हमने बच्चों को बोला कि क्या आप हमें ये फूल तोड़ के दे सकते हैं? बच्चे बोले कि नहीं, अभी तो हम नहाए नहीं हैं, तो इसलिए हम इन फूलों को हाथ नहीं लगाएँगे। और ऊपर जब हम लोग पहाड़ी पे गए तो वहाँ पे कुछ बच्चे पकवान बना रहे थे। हमारे पूछने पर उन्होंने बताया कि हम पोहा बना रहे हैं। तो हमारे एक मित्र ने बोला कि आप इसमें तो प्याज और लहसुन भी डाल रहे हैं और जो आप पकवान बनाएँगे तो भगवान को तो भोग ज़रूर लगाएँगे। तो मित्र धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति के थे। उन्होंने बोला कि भगवान को लहसुन और प्याज का भोग नहीं लगता है, तो इसलिए जब भी आप दोबारा कभी बनाओ तो उसमें लहसुन और प्याज मत डालना। तो बच्चों ने तुरंत सहज स्वीकार्यता के साथ यह स्वीकार किया और उसके बाद लहसुन और प्याज उसमें नहीं डाला। मंदिर में दर्शन करने के बाद जब हम पहाड़ी से नीचे उतरे और नदी के पास जब हम लोग जा रहे थे तो वहाँ पे हमने देखा कि वहाँ पे बने झोंपड़ों में रस्सी का कोई इस्तेमाल नहीं था। जिस नौजवान ने वो रस्सियाँ बनाई थी, मैंने पूछा कि आप रस्सियों की जगह क्या इस्तेमाल करते हैं? तो उन्होंने बताया कि पलाश नामक पेड़ की जो छाल है उससे हम लोग रस्सियाँ बनाते हैं और बहुत मजबूत रहती है और साल भर हमारी झोंपड़ी को टिकाए रखती है। उसके बाद जब हम गांव की तरफ आ रहे थे तो दो बच्चे फूलों के पौधे लेकर आ रहे थे। हमने पूछा कि आप पौधे कहाँ से ला रहे हैं? तो उसके मित्र ने बताया कि ये मंदिर से चोरी करके लाया है। मैंने बोला कि मंदिर से तो हम लोग कोई चीज़ चोरी नहीं करते हैं, इसके विपरीत हम लोग तो मंदिर में दान देते हैं। मैंने बोला कि आप अगर एक पौधा मंदिर से लाए हैं तो वहाँ पे दो पौधे अब आपको वहाँ लगाने हैं। उन्होंने तुरंत इस बात को समझा और वो वापस मंदिर की तरफ दौड़े, बोले कि हम लोग अभी इन पौधों को मंदिर में लगाने जा रहे हैं। गांव में आगे हम लोग जब बढ़े तो वहाँ पे बच्चे एक खेल खेल रहे थे। रास्ते पे उन्होंने दस-दस फीट पे निशानियाँ लगा रखी थी और हर निशानी पे वो पत्थर को रखते थे और उसके बाद उस पे निशाना लगाया जाता था। निशाना लगाने के बाद जिसका भी निशाना लग जाता था उस पत्थर को उठा के अगली लाइन पे रख दिया जाता था। फिर बच्चे निशाने लगाते थे, जिसका निशाना लग गया फिर उस पत्थर को उठा के उसे अगली लाइन पर रख दिया जाता था। जब मैंने वहाँ बच्चों से पूछा कि इसमें हार जीत किसकी होती है, बोले इसमें हार जीत का क्या मामला है, जिसका निशाना लग गया, बस उसके बाद फिर हम इसको आगे रख देते हैं, फिर सब ट्राई करते हैं, फिर निशाना लग गया, फिर सब ट्राई करते हैं, फिर आगे रख देते हैं, फिर सब ट्राई करते हैं। आप समझिए कि इस गेम में कोई भी कंपैरिजन नहीं था, कोई भी कंपटीशन नहीं था और एकाग्रता से जुड़ा हुआ वो गेम मुझे लगा। इतना सुंदर मानस और इतना सुंदर खेल हमारे भारत में ही देखने को मिल सकता है। और अगर हम इस गेम को, इस खेल को और इन सब कहानियों को पश्चिमीकरण से देखें तो मुझे लगता है कि हम भारत को और भारत के मानस को समझने में विफल ही होंगे। साथियों, मुझे लगता है कि आपको ये वृत्तांत पसंद आया होगा। इस वीडियो में फ़िलहाल सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।